जमसेतपूर के चाकूलिया के नंदी आस्रम में लोग इन दिनों उट से परिशान है। दरसल भी सर्फ के जवानों ने एक महिने के भीतर 53 उटों की जान बचाई जो बांगला देश के बॉडर पार कराने के लिए ले जाये जा रहे थे। इन बरामद उटों को चाकूलिया के नंदी आस्रम में भिजवा दिया गया। इनमें से तकरीबन 35 उटों को अब तक राजस्थान भेजा जा चुका है और 17 को भेजने की तयारी है। लेकिन इस बीच आस्रम की लोगों का कहना है कि उट गर्म इलाके में रहना पसंद करते है चुकि जारखंड में काफी हर्याली है तो इनको भोजन तो पेड़ पौधों से मिल जाता है लेकिन इनका खास भोजन राजस्थान से मंगवाना पड़ता है जो काफी महंगा पड़ रहा है। जो की स्लॉटर के ले जा रहे थे तो ट्रकों में लटके जा रहे थे पुलीस ने पकड़ा वो हमें हैंड ओवर किया है इसके पहले जो आईथी पैरती सूट है वो बीस अफ वालों ने पकड़ के दिया था बांगलादेश वाटर से